20 साल की एक्ट्रेस tunisha का आज अंतिम संस्कार किया गया। tunisha की इस तरह से मौत के बाद इंडस्ट्री पर एक बार फिर से उंगलियां उठने लगी है कि आखिर इस ग्लैमरस इंडस्ट्री में ऐसा क्या है कि लोग यहाँ सुसाइड कर लेते हैं। वैसे tunisha की जो डेथ हुई है वो इंडस्ट्री की वजह से नहीं है, उसका वजह उनका रिलेशनशिप बना है, जिस कारण उनका boyfriend भी जेल में है। अब इसी पर एक्टर मुकेश खन्ना ने अपनी प्रतिक्रिया दी है और उन्होंने tunisha की इस डेथ के लिए उनके पेरेंट्स को ही जिम्मेदार ठहराया है। मुकेश खन्ना ने अपना ओपिनियन शेयर करते हुए कहा है कि माँ बाप बच्चों को अपने से दूर जाने ही क्यों देते हैं, माँ बाप को बच्चे से कनेक्टेड रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि tunisha की जो उम्र थी उस टाइम बच्चे बचकानी हरकतें करते हैं। tunisha चली गई, अब उंगलियां उसके boyfriend पर उठ रही है, लेकिन इसकी जड़ों के बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा है और इसके लिए जिम्मेदार उसके माता-पिता है। लड़कों का जब ब्रेकअप होता है तो वो खुद को संभाल लेते हैं, लेकिन लड़कियां इमोशनल होती हैं, वो अटैच हो जाती हैं और फिर वो अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर लेती है। जो लड़कियां अपने बॉयफ्रेंड्स को खुदा मानती है और उन्हें जब पता चले कि उसका boyfriend उसे धोखा दे रहा है तो सोचिए उसका क्या हाल होता होगा। tunisha ने जो फैसला लिया वो बहुत ही घातक फैसला लिया। पेरेंट्स बच्चों को अकेला ना छोड़े, अगर छोड़ा तो हाल यही होगा जैसा tunisha का हुआ। मुकेश खन्ना ने कहा कि अगर tunisha के पेरेंट्स वहां पर मौजूद होते तो शायद वो ये कदम नहीं उठाती। जो माँ बाप अपने बच्चों को माया नगरी में अपना करियर बनाने के लिए छोड़ देते हैं, उन पेरेंट्स को बच्चों से महीने में एक बार ज़रूर मिलना चाहिए। तो कहीं ना कहीं एक वैलिड पॉइंट कहा है एक्टर मुकेश खन्ना ने। जो बात उन्होंने कही है कि इन दिनों बच्चों का पेरेंट्स से गैप बहुत बढ़ता जा रहा है, दोनों ही अपनी अपनी दुनिया में रहते हैं। पेरेंट्स का बच्चों से जुड़े रहना बहुत ज़रूरी होता है और बच्चा कैसा महसूस हो रहा है ये पेरेंट्स तक पहुंचनी चाहिए बात, तब जाकर बच्चे सही ट्रैक पर आ सकते हैं, वरना इसी तरह से आत्महत्याएं होती रहेगी। आपको क्या लगता है किसी भी बच्चे के सुसाइड के लिए पेरेंट्स को जिम्मेदार ठहराना क्या वैलिड है?